सब्सक्राइब कीजिए नेट सिखो सिखाओ और दबाए नोटिफिकेशन बेल ताकि आप देख पाए वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मेरा नाम बिनोद मैं आपका स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल नेट सिखो सिखाओ में दोस्तों आज के इस वीडियो मैं आपको अंडरवाइट फोन में स्क्रिन पिनिंग सैटिंग के बारे में बताने वाला हूँ तो अगर आप भी जानना चाहते हैं यह स्क्रिन पिनिंग सैटिंग क्या है और क्या काम आती है तो फिर इस वीडियो को देखते रहें दोस्तों जो screen pinning setting है अगर आप screen pinning का इस्तिमाल करते हैं तो फिर आप अपने phone को आउर भी सुरचित कर लेते हैं मान लेजिए आपका कोई friend है और आप से facebook यूज करने के लिए phone मांग रहा है तो फिर अगर आप screen pin लगा कर phone को देते हैं तो फिर आपका friend facebook के अलामा किसी भी चीज को नहीं छेड़ पाएगा दोस्तों क्या होता है कि कई ऐसे हमारे friend होते हैं जो facebook यूज करने के वहाने phone लेते हैं और फिर आपकी gallery में चले जाते हैं gallery में वीडियो देखने लगते हैं या फिर माल लेजिए कुछ photos देखने लगते हैं या फिर माल लेजिए आपके whatsapp को देखने लगते हैं आप चाहते हैं ऐसा ना हो जिस application को यूज करने के लिए मैं friend को phone दे रहा हूँ सिर्फ उसी application को यूज कर पाए तो फिर आपको screen pin का इस्तेमाल करना चाहिए screen pin का इस्तेमाल दोस्तो कैसे करना है इसकी setting कहां पर है मैं आपको बताऊंगा इसकी setting आपको setting में मिल जाएगी सबसे पहले आपको setting में जाना है setting में आने के बाद में दोस्तो सबसे नीचे आपको चले जाना है नीचे आपको security setting का option मिल जाएगा तो आपको security setting वाले option पर click करना है तो यहाँ आप देख सकते हैं security setting तो इस पर click करना है उसके बाद नीचे आपको चले जाना है यहाँ नीचे आपको screen pinning का option दिख जाएगा तो यहाँ आप देख सकते हैं screen pinning दोस्तों इसको मैंने पहले से ओन कर रखा है आपको दिखाने के लिए इस पर क्लिक करना है तो आपको क्या करना है यह जो ओन है इसको यहां से इस तरीके से ओन कर लेना है क्योंकि मैं पहले से ओन कर रखा हूँ तो मैं आपको बंद करके दिखा रहा हूँ तो इस तरीके से जब on कर लेंगे आप यहाँ पर on आपको side में दिखाई देगा जब यह screen pin यहाँ से on हो जाएगा तब आप screen pin का इस्तेमाल कर पाएंगे for example यह on कर दिया मैंने अब आपका कोई friend है आप से बोल रहा है chrome browser यूज करने के लिए या फिर calling करने के लिए या फिर youtube वीडियो देखने के लिए जो भी कोई application यूज करने के लिए वो बोल रहा है सबसे पहले आपको उसी application को open कर देना है जैसे for example के लिए मेरा कोई friend है वो बोल रहा है facebook यूज करने के लिए तो मैं यहां सबसे पहले Facebook को open कर लूँगा Facebook open करने के बाद में phone में जो home button है उस पर click कर दूँगा उसके बाद side में जो drop down वाली button है उस पर click कर दूँगा तो जब मैं drop down वाली button पर click करूँगा तो कुछ इस प्रकार से option आ जाएंगे आप देख सकते हैं आपके phone में भी ऐसा होता होगा तो जब आप drop down वाली button पर click करेंगे तो यहां पर आपको pin दिखाई देगा तो pin छपा हुआ जो दिखाई दे रहा है इसी पर आपको click कर देना है तो आप देख सकते हैं यहां पर screen is pinhead दिखाई दे रहा है यानि कि यह screen pin लग चुका है यहां आपको goat it पर click कर देना है यहां goat it पर click किया अब यह screen pin लग गया है तो अब जो मेरा friend facebook यूज करने के लिए phone ले रखा है वो जो है facebook के लावा किसी भी चीज को अब यूज नहीं कर पाएगा यहां पर वो bag करता है तो bag नहीं होगा home button को दबाता है तो वो भी नहीं दबेगा और यहां drop down वाली button को भी दबाएगा तब भी अब काम नहीं करेगा तो यहां पर आपका कोई button काम नहीं करेगा तो जब आपका friend है वो सिरी facebook पर ही रहेगा और किसी भी चीज को नहीं देख पाएगा तो जैसे हम यहां पर bag button या home button या कोई भी चीज दबाएगे तो यहां पर आपको लिखा हुआ आ जाएगा to unpin this screen touch and hold bag यानि कि अगर आपको इसको unpin करना है तो आपको bag वाली button को दबाकर रखना होगा कुछ second के लिए यानि कि एक दो second आपको दबाकर रखना होगा तो चलिए यहां दबाकर देख लेते हैं यहां पर हमने दो second ही दबाया तो यहां पर मेरा phone lock हो गया है तो यहां हम अपने password से इस pattern lock को खोल लेते हैं फिर से हम अपने phone में आ जाएगे तो यहां आप हम बायक कर सकते हैं तो दोस्तो इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ वीडियो अच्छी लेगी तो वीडियो को share और like जरूर करें और हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलें ताकि इस तरीके का वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार गुद्बार चैनल